बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, hopefully you all are fine. So students, आज हम chapter three periodic table and periodicity of properties का जो टॉपिक करेंगे that is periods. ये टॉपिक आपके बुक के पेज नंबर 49 पे है। उससे पहले एक बॉक्स है, पिंक बॉक्स, इसमें इंफॉर्मेशन गिवन है। Do you know जो है बॉक्स Alchemy से रिलेटेड। सो Alchemy क्या होती है? It is an old और ancient form of scientific study. ये एक बहुत पुराना तरीका है साइंटिफिक स्टडी का, और जो Alchemy को स्टडी करते हैं उनको हम अल्केमिस्ट्स कहते हैं। सो अल्केमिस्ट जो थे इनके टू मेन ऑब्जेक्टिव्स थे। जो इनकी स्टडी थी उनकी उसकी बेस जो थी वो दो चीज़ें थी। वो दो चीज़ें पे बहुत ज़्यादा उनका काम था। एक तो change common metals into gold, कि आम कोई भी चीज़ होती है उसको गोल्ड में किस तरह से चेंज किया जा सके, इस पे उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया। और secondly to find cure of the diseases and give eternal life to people, और दूसरा डिजीज़ का क्योर फाइंड आउट करने आ, किस तरह से किया जा सके उस पर इन्होंने काम किया। सो, इनका बिलीव था, अल्केमिस्ट जो थे वो ये सोचते थे कि दुनिया में जितनी भी चीज़ें मौजूद हैं वो चार चीज़ों से मिलकर बनी है। चार एलिमेंट्स हैं, basic elements, fire, earth, air and water. So ये बिलीव करते थे कि दुनिया में मौजूद हर एक चीज़ इन चार चीज़ों से मिलकर बनी है, और अगर हम इन चार चीज़ों में थोड़ी सी चेंजेस लाएँ तो इससे हम डिफरेंट न्यू थिंग्स भी क्रिएट कर सकते हैं। सो ये इनका बिलीफ था, लेकिन ये फेल हो गए थे, मेटल्स को या सिंपल सब्सटेंसेस को गोल्ड में कन्वर्ट नहीं कर सके। तो ये एक छोटा सा बॉक्स है आपकी बुक में जिसमें ये थोड़ी सी इंफॉर्मेशन गिवन है related to alchemy. Now come to the topic periods. Periods periodic table में हम हॉरिजॉन्टल रोज को कहते हैं। लेफ्ट टू राइट अगर हम मूव करें तो जो हॉरिजॉन्टल रोज प्रेजेंट है periodic table में इन्हें हम periods कहते हैं। And all the periods except first period. First period के अलावा जितने भी periods मौजूद हैं वो सब पीरियड स्टार्ट अल्कली मेटल से होते हैं। मीन्स के फर्स्ट मेंबर है हर एक पीरियड का वो अल्कली मेटल उसको कहते हैं, और जो लास्ट जो एंडिंग होती है पीरियड की वो नोबल गैस है, उसे हम नोबल गैस कहते हैं। Periods चार तरह के हुए हैं हमारे पास periodic table में, short period, normal periods, long periods and verylongperiods. तो first of all short period, हम फर्स्ट पीरियड को शॉर्ट पीरियड कहते हैं क्योंकि इसमें जस्ट टू एलिमेंट्स प्रेजेंट है, hydrogen and helium. First period में हमारे पास जस्ट टू एलिमेंट्स प्रेजेंट है, हाइड्रोजन एंड हीलियम, इसी वजह से इसको शॉर्ट पीरियड कहा जाता है और कोई रीज़न नहीं है इसकी। Then normal periods, normal periods हम सेकेंड और थर्ड पीरियड को कहते हैं and each of them has eight elements. Second period और थर्ड पीरियड दोनों में एट एट एलिमेंट्स प्रेजेंट हैं।
सेकेंड पीरियड में हमारे पास जो एलिमेंट्स प्रेजेंट है वो है लिथियम। अब आपको अभी मैंने बताया कि हर एक पीरियड का जो स्टार्ट होता है तो फर्स्ट मेंबर जो है वो अल्कली मेटल है, तो यहाँ पे भी सेकेंड पीरियड का स्टार्ट लिथियम से हो रहा है, तो लिथियम एक अल्कली मेटल है। Then beryllium, B E beryllium, B boron, C carbon, N nitrogen, O oxygen, F fluorine and N E neon है, जिसे हम नोबल गैस कहते हैं। सो ये Periodic Table में सेकेंड पीरियड है, जिसके अभी मैंने आपको मेंबर्स बताए सारे, एल आई लिथियम और एंडिंग इसकी एन ई नियॉन पे हो रही है। Then ये थर्ड पीरियड है, इसका स्टार्ट एन ए सोडियम से हो रहा है जो कि एक अल्कली मेटल है और इसकी एंडिंग ए आर आर्गोन पे हो रही है जो कि नोबल गैस है। Then long periods, fourth and fifth periods को हम लॉन्ग periods कहते हैं और दोनों periods में एटीन एटीन एलिमेंट्स प्रेजेंट हैं। ये है फोर्थ पीरियड एंड इसी से नीचे नेक्स्ट हमारे पास ये फिफ्थ पीरियड प्रेजेंट है। तो फोर्थ एंड फिफ्थ पीरियड की स्टार्टिंग भी अल्कली मेटल से हो रही है और एंडिंग इनकी नोबल गैस पे हो रही है। Then comes the very long periods. Sixth और सेवन्थ पीरियड को verylongperiods कहा जाता है। इन periods में एटॉमिक नंबर 57, पीरियड नंबर 6 में जो एटॉमिक नंबर 57 है उसके बाद एक सीरीज़ प्रेजेंट है 14 एलिमेंट्स की, लेकिन वो हम Periodic Table के वहाँ पे प्लेस नहीं कर सकते, जिसकी वजह से उस कंप्लीट सीरीज़ को Periodic Table के एंड में रखा गया है। लाइक पीरियड नंबर 6 और इसी तरह से पीरियड नंबर 7 में जो एटॉमिक नंबर 89 है, इसके बाद टोटल 14 एलिमेंट्स की एक सीरीज़ प्रेजेंट है। सो because space problem होने की वजह से इन दोनों सीरीज़ को पीरियड नंबर 6 में जो कंप्लीट 14 एलिमेंट्स की सीरीज़ आती है और पीरियड नंबर 7 में भी जो 14 एलिमेंट्स की सीरीज़ प्रेजेंट है, इन दोनों को सेपरेटली Periodic Table के एंड में प्लेस किया गया है। लाइक like, यहाँ पे आप देख सकते हैं Periodic Table के बिल्कुल लास्ट में 2 रोज प्रेजेंट है। तो ये पीरियड नंबर 6 है और पीरियड नंबर 6 का स्टार्ट हो रहा है सीजियम से, सी एस जो है सीजियम, सेकंड मेंबर इसका है B A barium, 57, 56 atomic number है इसका। इसके बाद आता है 57 एटॉमिक नंबर का एलिमेंट और इसे हम लेंथेनियम कहते हैं, एल ए इसका सिंबल है। अब लेंथेनियम के बाद हमारे पास टोटल 14 एलिमेंट्स की एक सीरीज़ प्रेजेंट है जो कि 58 से स्टार्ट होकर 71 तक आ रही है। लेकिन क्योंकि स्पेस प्रॉब्लम आ रही थी तो ये कंप्लीट 14 एलिमेंट्स को हम Periodic Table में नहीं प्लेस कर सकते क्योंकि ये कंप्लीट पीरियड नंबर 6 के मेंबर्स हैं। तो अगर हम इसको वहाँ पे ऐड करते हैं तो ये पीरियड बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है और Periodic Table जो है उसमें भी डिस्टर्बेंस आ जाती। तो इसलिए इस कंप्लीट पीरियड को Periodic Table के बिल्कुल एंड में प्लेस किया गया है और क्योंकि इसका स्टार्ट जो जिस एलिमेंट से हो रहा है, उसका अटोमिक नंबर 57 है और उसका नाम लेंथेनियम है, इसलिए इस सीरीज़ का नाम रखा गया है लेंथेनाइट्स। अब ये जो कंप्लीट रो है, इसको हम लेंथेनाइट्स कहते हैं। इसी तरह से जो पीरियड नंबर सेवन है, इसका स्टार्ट हो रहा है एफ़ आर फ्रेंसियम से 87 इसका अटोमिक नंबर है। नेक्स्ट है आर ए रेडियम इसका अटोमिक नंबर 88 है। उसके बाद जो एलिमेंट आता है, उसका अटोमिक नंबर 89 है और इसे हम एक्टिनियम कहते हैं। एक्टिनियम के बाद भी यहाँ पे 14 एलिमेंट्स आते हैं। तो उनको periodic table के सेंटर में प्लेस करने के बजाय एंड में रखा गया इस कंप्लीट सीरीज़ को। और क्योंकि ये स्टार्ट एक्टिनियम से हो रहा है, जिसका अटोमिक नंबर 89 है, इसलिए इस सीरीज़ का जो नाम है वो एक्टिनाइड्स रखा गया है। और इसमें जो मेंबर्स आते हैं वो 89 से अटोमिक नंबर इनका स्टार्ट हो रहा है और एंड इनका हो रहा है 103 पे। सो, आपके बुक के पेज नंबर 50 पे टेबल है टेबल 3.1 जिसमें डिफरेंट पीरियड्स मेंशन है। पीरियड नंबर वन इसको हम शॉर्ट पीरियड कहते हैं इसमें टू एलिमेंट्स हैं और उनका जो अटोमिक नंबर है वो वन से स्टार्ट हो रहा है टू पे। मीन्स के फ़र्स्ट जो एलिमेंट है वो हाइड्रोजन है उसका अटोमिक नंबर वन है। सेकंड एलिमेंट है हीलियम उसका अटोमिक नंबर टू है। इसके बाद आते हैं सेकंड एंड थर्ड पीरियड इनको हम normalperiods कहते हैं और दोनों ही पीरियड्स में सेकंड पीरियड में भी एट एट एलिमेंट्स है और थर्ड पीरियड में भी एट एलिमेंट्स है। सेकंड पीरियड में जो एट एलिमेंट्स प्रेजेंट है, उनका अटोमिक नंबर थ्री से स्टार्ट हो रहा है और टेन तक के अटोमिक नंबर वाले एलिमेंट्स प्रेजेंट है। इसमें मीन्स के four five six seven eight nine and ten ये सब जो एलिमेंट्स हैं, जिनके अटोमिक नंबर्स ये थ्री से टेन तक है, वो सब पीरियड नंबर टू में है। Then period number three में जो एट एलिमेंट्स प्रेजेंट है, उनका अटोमिक नंबर स्टार्ट इलेवन से हो रहा है और एटीन तक के एलिमेंट्स जो हैं वो पीरियड नंबर थ्री में प्रेजेंट है। Then fourth and fifth period को हम लॉन्ग पीरियड कहते हैं। दोनों में एटीन एटीन एलिमेंट्स प्रेजेंट है। पीरियड नंबर फोर में जो एलिमेंट्स हैं, उनका अटोमिक नंबर नाइनटीन से स्टार्ट हो रहा है और थर्टी सिक्स अटोमिक नंबर वाले एलिमेंट्स भी इसमें प्रेजेंट है। और पीरियड नंबर फिफ्थ जो फाइव है, उसमें थर्टी सेवन से लेके फिफ्टी फोर तक के अटोमिक नंबर वाले एलिमेंट्स प्रेजेंट है। सिक्स और सेवन पीरियड को verylongperiods कहते हैं। दोनों में thirty two thirty two elements present है। पीरियड नंबर सिक्स का स्टार्ट जो है वो फिफ्टी फाइव अटोमिक नंबर वाले एलिमेंट से हो रहा है और एंड इसका एटी सिक्स पे हो रहा है। पीरियड नंबर सेवन में एलिमेंट जो प्रेजेंट है उनका अटोमिक नंबर का रेंज है एटी सेवन से वन एटीन तक। अब इस पे स्टार सेवन पीरियड वाले जो एलिमेंट्स हैं थर्टी टू ब्रैकेट के ऊपर स्टार लगा हुआ है। It means कि इसको पीरियड नंबर सेवन को हम बेसिकली इनकम्प्लीट पीरियड भी कहते हैं क्योंकि इसमें मज़ीद गुंजाइश है कि मज़ीद एलिमेंट्स इसमें आ सकते हैं जो कि स्टिल अनडिस्कवर्ड एलिमेंट है जो अभी तक डिस्कवर नहीं हुए, क्योंकि एलिमेंट्स की डिस्कवरी होती जाती है एक ही दफ़ा जो अभी हमारे पास periodic table में एलिमेंट्स प्रेजेंट है सिर्फ यही एलिमेंट्स प्रेजेंट नहीं है अर्थ पे इसके अलावा भी एलिमेंट्स प्रेजेंट हैं जो कि अभी तक डिस्कवर नहीं हुए।
Since new elements are expected to be discovered it is an incomplete period. इसी वजह से इसको इनकम्प्लीट पीरियड कहा जाता है। Thank you so much for watching.